So hey guys this is Caffeine watching technical Kaifi YouTube channel. So basically guys आए दिन मेरे को इंस्टा में डीएम्स आते रहते हैं कि भाई मेरे को इस तरीके से फ्रॉड कर लिया गया है, किसी ने मेरे डेबिट कार्ड से पैसा निकाल लिया। तो ये वीडियो शूट करना बहुत ही जरूरी था क्योंकि आज की इस वीडियो में पांच ऐसे फ्रॉड के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आए दिन लोगों के साथ यहाँ पे किए जा रहे हैं और इन पांचों फ्रॉड का सॉल्यूशन क्या है वो आज इस वीडियो में बात करेंगे। यानी कि अगर किसी ने ये पांच तरीके के फ्रॉड्स आपके साथ यहाँ पे लूटने की कोशिश करता है तो आपको इसका सॉल्यूशन दे देंगे कि आपको कैसे यहाँ पे बचना है, सारा कुछ वीडियो में कवर कर देंगे। सो प्लीज वीडियो को जो एक लाइक कर दीजिएगा क्योंकि आपको लाइक्स का ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और लेटेस्ट अपडेट ऑफर के लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So let get straight to the video. तो चलिए मैं पूरे डिटेल में ये पांचों फ्रॉड के बारे में बताता हूं सॉल्यूशन के साथ में, लेकिन उससे पहले मैं आपको EarnKaro के बारे में बता दूं। अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो काफी ज्यादा आपका पैसा बच जाएगा। स्टेप बहुत ही सिंपल है, EarnKaro डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन देता हूं, लॉगिन साइनअप कर लीजिएगा, बीस रुपया साइनअप बोनस मिल जाएगा। उसके बाद कुछ खास नहीं करना है, अमेजन में आइए, उसके बाद जो भी प्रोडक्ट परचेस करना है उसका लिंक कॉपी कर लीजिए। लिंक जैसे आप कॉपी कर लेंगे, EarnKaro की वेबसाइट ऐप में आकर के एक मेक प्रॉफिट लिंक का सेक्शन होता है, यहाँ पे जाके उस लिंक को पेस्ट करके एक प्रॉफिट लिंक जनरेट कर लीजिए। फिर ये जो प्रॉफिट लिंक जो जनरेट हुआ है इस पे क्लिक करके अगर आप शॉपिंग करोगे तो आपको EarnKaro अप टू टेन परसेंट तक का कैशबैक देगी जो आपके आपके अकाउंट सेक्शन में दिख जाएगा। जैसे यह कंफर्म हो जाता है फिर डायरेक्टली आप इसे बैंक पे ट्रांसफर कर सकते हो, तो काफी अच्छा हो जाता है। ऑनलाइन शॉपिंग में पैसा बचाने का बहुत ही अच्छा जरिया है EarnKaro के थ्रू यहाँ पे शॉपिंग करना। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं फ्रॉड्स के बारे में जो कि काफी ज्यादा यहाँ पे हाइप्स बने हुए हैं। तो सबसे पहला फ्रॉड है जो कि आपके एटीएम के में ही देखने को मिलता है, यानी कि आप जब नॉर्मली एटीएम में यहाँ पे जाते हो तो आप जहां भी कार्ड अपना डालते हो वो कार्ड जो डालने वाला सेक्शन है उसी पे जो है फ्रॉडर्स लोग जो है एक डिवाइस लगा के यहाँ पे रखे हुए होते हैं। इस डिवाइस में क्या होता है कि जैसा आप अपना कार्ड इंसर्ट करोगे तो आपका जो है जो भी कार्ड का डिटेल है वो डिवाइस यानी जो चिप लगा होता है उस पर सारा जो है रिकॉर्डेड हो जाता है, जिसके थ्रू आपके साथ यहाँ पे फ्रॉड यहाँ पे कर लिया जाता है। तो अब इसका सॉल्यूशन क्या है, बचने का सॉल्यूशन बताने वाले इस वीडियो में। तो सॉल्यूशन सबसे पहला यह है कि आपको कभी भी एटीएम पे जाओ तो वहां पे जो जहां पे आप कार्ड पुट ऑन करते हो उस सेक्शन को जो है थोड़ा सा अच्छा से यहाँ पे देख लो कि क्या वो एटीएम के साथ जुड़ा हुआ है कि नहीं या अलग से लगा हुआ, क्योंकि वो ऑटोमेटिक वहां पे दिख जाता है। थोड़ा उसको हिलाओगे भी तो वो निकल के आ जाएगा अगर डिवाइस लगा हुआ होगा। तो सबसे पहले आपको यही चेक करना है कि वहां पे जो एटीएम में जहां पे आप डाल रहे हो कि वो जो है एटीएम के साथ जुड़ा हुआ है या नहीं है। दूसरा आपको ये चीज करना है कि आपको जो है बैंक के साथ जो सटे हुए एटीएम्स होते हैं, यानी कि बैंक के साथ जो एटीएम्स बने हुए होते हैं उन्हीं एटीएम पे जाकर के निकालो तो ज्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि वो सभी एटीएम पे फ्रॉडर जो है ये सब चिप वगैरह नहीं लगाते, क्योंकि बैंक के साथ सटा हुआ है तो काफी ज्यादा रश वाला एरिया होता है और बैंक के सटे हुए एटीएम के साथ गार्ड भी होता है, तो ये सब ज्यादा फ्रॉडर जो है चिप लगाते हैं वो थोड़ा सा जो है बिना रश वाले एरिया पे ही लगाते हैं। तो आपको मेक श्योर करना है कि आप ज्यादा करके अगर कोशिश करो कि एटीएम जो है बैंक के साथ सटे हुए हैं वही सब एटीएम में लगाओ, तो ये सब डिवाइस जो है फ्रॉडर्स लोग उन सभी एटीएम पे नहीं लगा पाते हैं, तो आप जो है इससे थोड़ा सा यहाँ पे बच जाओगे। तो ये पहला फ्रॉड है जो कि आपको जानना जरूरी है, जो कि बहुत ही ज्यादा यहाँ पे चला हुआ आ रहा है। चलिए हम लोग दूसरे टाइप के फ्रॉड के बारे में बात करते हैं। देखिए आप लोग आए दिन शॉपिंग करते रहते हो, आप किसी भी ऑफलाइन आउटलेट में जाओगे या मॉल में जाओगे तो आप लोग क्या करते हो कि कार्ड से पेमेंट करने के लिए अब आप थोड़ा सा यहाँ पे हीरोगिरी दिखाने के लिए कार्ड को ऐसे दे देते हो कि यहाँ चलिए स्वाइप स्वाइप कर लीजिए या टैप करके यहाँ पे कर लीजिए, लेकिन आपको ये चीज नहीं करना है, क्योंकि आप जो कार्ड उनको थमा देते हो तो हो सकता है कि वो कार्ड के थ्रू कुछ भी डिटेल निकाल ले या कुछ नोट कर ले, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मशीन भी आते हैं कि एक छोटा सा हाथ में डिवाइस होता है, उस पर अगर कार्ड थोड़ा सा स्वाइप भी कर ले तो उस डिवाइस में उस कार्ड का सारा डिटेल भी आ जाता है। तो बहुत सारे मॉल होते हैं, बहुत सारे आउटलेट्स होते हैं जिनका काउंटर बहुत ऊंचा ऊंचा होता है, लेकिन कार्ड आप ऐसे दे देते हो तो हो सकता है कि वो छुप के अगर स्वाइप भी कर ले तो आपका कार्ड से पूरा डिटेल निकल जाएगा। तो आपको एक चीज यहाँ पे ध्यान देना है कि हीरोगिरी थोड़ा सा छोड़ करके आपको एक काम करना है कि उनको बोले कि मशीन जो है, जो पीओएस मशीन होता है उसको ऊपर में रखिए, आप खुद अपने हाथ से स्वाइप करिए, खुद से वहां पे टैप एंड पे करिए, या आप जो है कार्ड को वहां पे पिन जो डालिए अपने खुद से यहाँ पे डालिए। तो ये चीज आपको ध्यान देना है कि हीरोगिरी को कम करके थोड़ा सा जो है यहाँ पे आपको खुद से ही आपको यहाँ पे सारा काम करना है कि कभी भी शॉपिंग मॉल या दुकान में जाओ तो आपको कुछ खास नहीं करना, स्वाइप मशीन खुद अपने हाथ में रखो या ऊपर ही रखो और अपने से ही स्वाइप कर लो या अपने से ही पुट ऑन कर लो, अपने से टैप एंड पे करो तो ज्यादा बेनिफिट होगा, ना कि जो है शॉपकीपर के हाथ में दे दो और उनका कार्ड में और फिर उनसे स्वाइप करवा। तो ये भी आपको ध्यान देना है कि कभी भी शॉपिंग करो तो ये चीज स्टेप आपको यहाँ पे लेना जरूरी है। चलिए हम लोग तीसरे टाइप के फ्रॉड के बारे में बात करते हैं। ये जो फ्रॉड है ये आदमी खुद से ही कर लेता है। इस पे क्या है कि बहुत सारे जो है अननोन वेबसाइट से शॉपिंग कर लेना, बहुत सारे ऐसे वेबसाइट है जो आपको यहाँ पे सामान वगैरह बेचते हैं, उनका जो है पेमेंट का जो सिक्योरिटी होता है उतना ज्यादा टाइट नहीं रहता। यानी कि अगर आप उस पर कार्ड डाल रहे हो तो हो सकता है कि आपका पूरा कार्ड का डिटेल जो है वेबसाइट उठा के ले ले। तो आपको एक चीज यहाँ पे ध्यान देना है कि ट्रस्टेड वेबसाइट में ही शॉपिंग करना है, यानी कि फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, मिंत्रा, ये सभी ट्रस्टेड वेबसाइट है, इसमें आंख बंद करके आप अपने डेबिट क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग कर सकते हो। लेकिन अननोन वेबसाइट जो कि उतना ज्यादा फेमस नहीं है, जो कि उतने अच्छे से आप जानते नहीं हो, उन सभी वेबसाइट पे अपना कार्ड डिटेल डालना भूल जाओ, क्योंकि बहुत सारे फिशिंग अटैक वाले भी पेज होते हैं। फिशिंग अटैक से मतलब यह है कि एक ऐसा वेबसाइट जिसके बारे में किसी को अता पता कुछ है नहीं, कुछ सिक्योरिटी है नहीं, तो आपको एक चीज ध्यान देना है, इस अटैक से बचने के लिए आपको क्या करना है। सबसे पहले कहीं भी पेमेंट करो तो पेमेंट का जो भी पेज आएगा उस पर ऐसा एक सिक्स, एक सिंबल होता है एच टी टी पी एस, जिसमें एक ताला बना होता है और एक ग्रीन कलर का लॉक लगा होता है। तो अगर आप पेमेंट कर रहे हो तो वो सिक्योर जा रहा है, सीसी एवेन्यू के थ्रू जा रहा है, तो वो पेमेंट सेफ है, उस पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरा चीज आपको ये ध्यान देना है कि इसी टाइप का ऑनलाइन फ्रॉड एक फिशिंग अटैक का भी होता है, जिसमें कि फ्लिपकार्ट अमेजॉन के जैसा ही सेम वेबसाइट बनाया होता है, जिसमें अगर आप जो अपना कार्ड डिटेल डालते हो तो लगता तो वैसे ही है कि फ्लिपकार्ट अमेजॉन जैसा ही, लेकिन वो फ्लिपकार्ट अमेजॉन नहीं होता है। कार्ड डिटेल डालोगे सीधा सीधा सारा पैसा वहां से उड़ जाएगा, क्योंकि आपका कार्ड जो आप डिटेल डाल रहे हो, पिन डाल रहे हो, सारा उस जो है प्रिंट में, ब्लूप्रिंट में सारा जो वहां पे मेंशन हो जाता है, उस जो उनके सर्वर, सर्वर में चला जाता है। तो आपको एक चीज ध्यान देना है कि अमेजॉन फ्लिपकार्ट में कहीं भी वेबसाइट से शॉपिंग करने से अच्छा है ऐप ओपन करो, ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करो और वहां से शॉपिंग करो। हंड्रेड परसेंट आंख बंद कर बोल सकता हूं कि उसमें कोई भी फ्रॉड नहीं होगा। लेकिन अननोन जो फ्लिपकार्ट अमेजॉन जैसा दिखने वाला पेज लिंक व्हाट्सएप में आता है उस पर कभी भी अपना डिटेल नहीं डालना है, नहीं तो आपके साथ यहाँ पे फ्रॉड कर दिया जाएगा।
चलिए हम लोग अगले टाइप के फ्रॉड के बारे में बात करते हैं, जो कि हमारा चौथा फ्रॉड है। इस पे क्या है कि कॉल्स के थ्रू यहाँ पे फ्रॉड होता है। ये थोड़ा सा अवेयरनेस लोगों को हो गया तो अब थोड़ा सा ये कम हो गया है, लेकिन फिर भी कुछ परसेंट लोगों को अगर नहीं पता होगा तो बता दें कि कॉल आपको आएगा कि बैंक की तरफ से बात कर रहे हैं, जिसमें आपको बोला जाएगा कि आपका डेबिट कार्ड बंद हो चुका है या रिन्यू करना है, आपको अपना कार्ड एक्टिवेट कराने के लिए आपको कार्ड का नंबर देना होगा। फिर वो किसी तरह कार्ड नंबर नहीं बोलते हैं, वो बोलते हैं कि सीरियल नंबर बता दीजिए, तो बहुत सारे लोग नहीं जान पाते हैं, कार्ड नंबर दे देते हैं, सीवीवी दे देते हैं और उनका पैसा वहीं पर उड़ जाता है। तो आपको एक चीज यहाँ पे ध्यान देना है कि अगर वो बोले कि आप बैंक, वो बैंक की तरफ से बात कर रहे हैं, आपका कार्ड एक्टिवेट करेंगे, तो आप एक चीज बोलो कि ठीक है मेरा कार्ड ब्लॉक हो गया है, ठीक है हम संभाल लेंगे, मेरे घर से 10 कदम के दूर में ही ब्रांच पड़ता है, मैं कल जाऊंगा ब्रांच पे एप्लीकेशन दूंगा, अपना ठीक करवा लूंगा, लेकिन आप फोन बंद करो। तो ये चीज है, इससे आप बच सकते हो। चलिए अगले फ्रॉड के बारे में बात करते हैं। अगला फ्रॉड तो बहुत टाइप के फ्रॉड है, बहुत टाइप को बता सकते हैं, लेकिन फ्रॉड से अच्छा मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा। देखो समझना, देखो ऑनलाइन फ्रॉड एक ऐसा चीज है जो आपके मदद के बगैर फ्रॉड कभी भी हो ही नहीं सकता है। आप अपने तरफ से ही चूक करते हो तभी जाके सेकंड पर्सन को थोड़ा सा यहाँ पे ढील मिल जाता है और वहां पे फ्रॉड कर लेता है। तो इससे आपको मैं कुछ कुछ यहाँ पे टिप्स दे रहा हूं जो कि आपको समझ जाओगे तो थोड़ा अपने तरफ से भी आप सतर्क रहोगे। देखिए एक काम करिए कि ऐसा डेबिट कार्ड आप जो है लीजिए बैंक के थ्रू जिसमें आपको जो है जीरो लाइबिलिटी प्रोटेक्शन का इंश्योरेंस देखने को मिलता है। इसके ऊपर मैंने अच्छे से वीडियो बना रखा है कि कौन कौन से इंश्योरेंस जो है आपको डेबिट कार्ड पे और क्रेडिट कार्ड पे दिए जाते हैं, तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे रहा हूं, उस वीडियो को जाके चेकआउट कर लीजिए। वो इंश्योरेंस फ्री में होते हैं जो कि आपको काफी अच्छा बेनिफिट प्रोवाइड करवा देते हैं, तो उस वीडियो को भी आप चेकआउट कर लीजिएगा। तो देखिए ऐसा है कि डेबिट कार्ड आपको वही डेबिट कार्ड लेना है जिसपे जीरो लाइबिलिटी प्रोटेक्शन का इंश्योरेंस लगा हुआ है। उस पर क्या होगा कि मान के चलिए आपके साथ कभी फ्रॉड हो जाता है तो वो इंश्योरेंस के तहत आपका जो है पूरा का पूरा पैसा जो लिमिट आपको दिया हुआ है, मान के चलिए पचास हजार का आपको लाइबिलिटी प्रोटेक्शन दिया हुआ है तो पचास हजार का पैसा आपको बैंक रिफंड कर देगी। तो ये एक तरफ से अपने तरफ से एक अच्छा स्टेप है कि हम वही डेबिट कार्ड को यूज करेंगे जिसमें जीरो लाइबिलिटी प्रोटेक्शन का इंश्योरेंस मिलता है। तो आप जो है एक बार काम करना, आपका जिस भी बैंक का डेबिट कार्ड है उस डेबिट कार्ड का गूगल पे नाम लिखो और उसके बगल में लिखो बेनिफिट्स। जैसा बेनिफिट में लिखेंगे उस पर एक बेनिफिट के सेक्शन में इंश्योरेंस का सेक्शन होगा, उस इंश्योरेंस सेक्शन में आपको डिटेल मिल जाएगा कि आपके डेबिट कार्ड में जीरो लाइबिलिटी प्रोटेक्शन है या नहीं है। अगर नहीं होता है तो आपको एक काम करना है कि किसी भी तरह बैंक के साथ जुगाड़ लगा करके डेबिट कार्ड को अपग्रेड करवाओ। अपग्रेड करवाने से क्या होगा कि जितने भी हाई एंड वेरिएंट के डेबिट कार्ड्स होते हैं उन सभी डेबिट कार्ड में जीरो लाइबिलिटी प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। तो आपको ये चीज अपने तरफ से सतर्क थोड़ा सा रखना चाहिए कि जीरो लाइबिलिटी प्रोटेक्शन का डेबिट कार्ड आप रखो तो काफी अच्छा यहाँ पे होता है। सेम दूसरा टिप आपको मैं ये देना चाहूंगा कि कहीं से भी क्रेडिट कार्ड का जुगाड़ करो, क्योंकि क्रेडिट कार्ड के थ्रू अगर इस तरीके का फ्रॉडेंटल ट्रांजैक्शन होता है तो उस पर बहुत ही ज्यादा चांसेस है कि आपका पैसा वापस आ जाएगा। क्योंकि क्रेडिट कार्ड एक ऐसा क्रेडिट ऐसा चीज होता है जिसमें एक लिमिट होता है कि अगर फ्रॉडर ने फ्रॉड करेगा भी तो उसका लिमिट तक ही फ्रॉड करेगा। अब डेबिट कार्ड में क्या है कि आपका सेविंग बैंक अकाउंट लिंक है, मान के चलो कि आपके पास दो लाख रुपया पड़ा हुआ है आपके सेविंग बैंक अकाउंट में, तो वो पूरा का पूरा दो लाख रुपया निकाल सकता है फ्रॉडर आपके डेबिट कार्ड को हैक करके। लेकिन अगर क्रेडिट कार्ड के थ्रू अगर आप करते हो तो क्रेडिट कार्ड तो एक लिमिट है, बीस हजार, पचास हजार, साठ हजार, तो उतने ही वो फ्रॉड कर सकता है। और क्रेडिट कार्ड में हमेशा बहुत सारे क्रेडिट कार्ड में ये इंश्योरेंस मिलता ही है जीरो लाइबिलिटी प्रोटेक्शन का, चाहे आप नॉर्मल लो या कोई सा भी लो, ये वाला इंश्योरेंस मिल ही जाता है, बहुत सारे में मिल जाता है। तो ये इंश्योरेंस के तहत आपको पैसा भी रिफंड हो जाता है। तो आपको एक चीज ध्यान देना है कि क्रेडिट कार्ड लेने का ज्यादा चांसेस रखो, अगर वो उससे शॉपिंग कर रहे हो क्रेडिट कार्ड से तो काफी ज्यादा सिक्योर यहाँ पे माना जाता है, क्योंकि बाद में बैंक जो है पैसा रिफंड करने में आसानी जो है क्रेडिट कार्ड में ही देखने को मिलता है। तो ये कुछ मैंने टिप्स बताए, कुछ मैं, मैंने यहाँ पे फ्रॉड बताए जो कि आए दिन यहाँ पे चल रहा है। तो आप लोग कमेंट करके बताओ कि इन सभी फ्रॉड में से कौन सा फ्रॉड आपको यहाँ पे नहीं पता था, ताकि एक मेजोरिटी ऑफ the पता चल जाए कि लोग कितने अवेयर हैं। और एक काम करना कि इस वीडियो को अपने फ्रेंड रिलेटिव सर्कल में शेयर कर दो, ताकि लोगों को पता चल जाए कि इस तरीके से भी फ्रॉड होता है और इन फ्रॉड से कैसे आपको बचना है, तो एक हेल्प हो जाएगा लोगों का। तो यही था आज की वीडियो। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसी तरीके से इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई डाउट बचता है तो कमेंट करना ना भूले। पर्सनल कोई सजेशन चाहिए तो इंस्टा मैसेज कर लेना, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सो मिलते हैं साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।